students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की worksheet no 86 के बारे में, जो सब्जेक्ट साइंस और class 9th की है। और आज की डेट क्या, आज की डेट है बेटा 9/2/2022। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। उस कार्यपत्रिका को प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना क्या होता है, वीडियो को लाइक करना होता है, चैनल को subscribe करना होता है, फुल वीडियो को वॉच करके कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप में से 3 लकी विनर होंगे जिन्हें वीकली प्राइस मिलेगा और 3 लकी विनर होंगे जिन्हें मंथली प्राइस मिलेगा। और याद रखिएगा मंथली प्राइस में इस बार है स्मार्ट वॉच। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स, ठीक है। इसमें रिवीजन करेंगे आज हम लोग क्या एटम्स के बारे में। तो चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। Matter is made up of particles called atom. अभी आपने लास्ट worksheet में भी पढ़ा था कि जो मैटर्स होते हैं वो क्या होते हैं, कुछ पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, एटम बोलते हैं। Atom are the building blocks of matter and substance. जो एटम्स होते हैं वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं किसके, मैटर्स के और सब्सटेंस के। It is the smallest unit of a matter that composed 3 sub atoms particles. क्या होता है, ये सबसे छोटी यूनिट होती है एटम्स की जो कि कंपोज्ड होती है, मैटर की कंपोज्ड होती है 3 सब एटॉमिक पार्टिकल्स के। एक कहलाता है प्रोटॉन, एक कहलाता है न्यूट्रॉन और दूसरा क्या कहलाता है तीसरा बेटा, electron. Proton was discovered by E Goldstein, neutron is discovered by Z J Chadwick. ठीक है, प्रोटॉन की डिस्कवरी किसने करी, तो ई गोल्ड स्टेन ने करी, न्यूट्रॉन की जेड चैडविक ने करी। चलिए आते हैं, आपने थॉमस मॉडल, ठीक है, क्या पढ़ा है आपने, पढ़ा है Thomson model of an atom के बारे में पढ़ा है। तो जे जे यानी कि Joseph John Thomson was the first one of purpose a model for the structure of atom. Thomas जो थे, जे जे थॉमसन जो थे, वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने मॉडल ऑफ एटम बताया, या स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में बताया था। He proposed a model of an atom be similar that of Christian pudding watermelon. कहने का मतलब है इन्होंने कहा कि जो मॉडल है एटम का वो किसकी तरह दिखता है, एक आप तरबूज ले लीजिए, उस तरबूज को बीच से काट दीजिए, उसकी तरह दिखेगा। यानी कि एक तरबूज आप देख रहे हो ना, जैसे तरबूज में काले काले बीचेस होते हैं, वैसे ही एक जो एटम का मॉडल होता है उसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। देखिए इन्होंने क्या बोला, इन्होंने कहा red edible part of watermelon Is compared with the positive electron in atom. जो रेड कलर का पार्ट होता है वाटरमेलन का, उसका कंपैरिजन किससे करा इन्होंने? वाटरमेलन के रेड पार्ट का कंपैरिजन करा पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन से। और जो ब्लैक कलर की सीड्स वाटरमेलन में पड़ी होती हैं उसको क्या बताया इन्होंने? इन्होंने कहा कि वो एक एटम का इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, कहने का क्या मतलब है समझो। जो रेड कलर का पार्ट है वो क्या है बेटा? रेड कलर का जो वाटरमेलन का पार्ट है वो एटम के क्या है, प्रोटॉन की तरह होता है। ठीक है, और जो ब्लैक कलर की सीड्स हैं वो एक इलेक्ट्रॉन का काम करती हैं। इसके बाद देखिए इन्होंने क्या कहा, अकॉर्डिंग टू जे जे थॉम्सन, ठीक है, यानी कि जोसेफ जॉन थॉम्सन के हिसाब से क्या है, an atom of a positive charge surface, atom की हमेशा एक पॉजिटिवली चार्ज सरफेस होती है, and electron is embedded in just, और उसके अंदर इलेक्ट्रॉन फंसे हुए होते हैं, just like a seed is embedded in red edible part of an watermelon. जैसा कि आप देख रहे हो कि जो रेड कलर के पार्ट में क्या है, सीड्स जैसे इम्बेडेड हैं वैसे ही। The negative and positive charge are equally in magnitude, ये मैग्नीट्यूड में इक्वल होते हैं। So the atom whole are electrically neutral, जिसकी वजह से एटम्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं। और limitation of J J Thomson, J J Thomson की लिमिटेशन क्या थी इनके मॉडल की, तो ये मॉडल जो था फेल्ड हुआ with to explain the result of other experiment. कुछ अदर एक्सपेरिमेंट जब साइंटिस्ट ने करने की कोशिश करी तो उसमें ये मॉडल फेल हो गया। It did not provide any experimental advance, इन्होंने कोई भी एडवांस जो है एक्सपेरिमेंट करके नहीं दिया था। और एस्टेब्लिश्ड आ मोर इमेजिनेशन, ये ज़्यादा इमेजिनेशन लगता है। इसके बाद एक और आपका आता है एटम का मॉडल जो कहलाता है, ठीक है, रदरफोर्ड, ठीक है, एटम्स। देखो कहा गया रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम, इनका क्या था, on the basis of the observation from these alpha particle scattering experiment. इन्होंने क्या करा था, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट करा हुआ था बेटा, और उसकी स्टडी करी थी। तो Rutherford propose a model of an atom, तब इन्होंने एटम का एक मॉडल तैयार किया। इन्होंने बोला there is a positively charge centred in the atom, atom के सेंटर में एक पॉजिटिव चार्ज होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस बोलते हैं, ठीक है। और nearly the atom of is called a constructed in it, और जो एटम है उसी के चारों ओर कंस्ट्रक्ट होता है।
The electron revolves around the nuclei. और कहने का मतलब बीच में तो एक पॉजिटिव चार्ज था, न्यूक्लियाई हुआ करता था, और उसके चारों ओर क्या होते थे, इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स जो हुआ करते थे वो गोल गोल रिवॉल्व करते हैं, घूमते हैं एक सर्कुलर पाथ में। और जो साइज होता है न्यूक्लियाई का वो वेरी करता है, ठीक है, कंपैरिजन ऑफ एटम, एटम के साइज पर। Radius of nuclei is about 10 times less than the radius of atom. जो रेडियस होती है न्यूक्लियाई की वो 10 की पावर 5 टाइम्स छोटी होती है किससे, जो रेडियस होती है एटम्स के। इसके बाद एक मॉडल और आया, ठीक है, ड्रॉबैक्स क्या है रदरफोर्ड के मॉडल्स में, इसके बारे में देख लेते हैं। तो देखिए, the revolution of electron in the circular path around the nuclei is not expect to stable. ये रिवॉल्यूशन जो था, जो इलेक्ट्रॉन्स का रिवॉल्यूशन हुआ था करता था एक सर्कुलर पाथ में न्यूक्लियाई के, वो एक एक्सपेक्ट नहीं करा जा रहा था, वो पूरी तरीके से स्टेबल नहीं था। As the electron are charge particle, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक चार्ज पार्टिकल होता है, दे सेल रेडिएट एनर्जी, और इसमें रेडिएट एनर्जी होती है, while they move in circular path will ultimately loss the energy. अगर ये गोल गोल पाथ में घूमेंगे तो ये अपनी एनर्जी को भी लॉस करते सकते हैं। As a result they will fail in the nuclei. और एक रिजल्ट के अनुसार ये फेल्ड हो गया इनका model, but, but atoms are found in stable, और जो एटम्स थे वो स्टेबल पाए गए। Rutherford model atom failed in the explain this fact, इनका भी जो मॉडल था वो क्या हो गया, फेल्ड हो गया। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। देखिए पहला क्वेश्चन जो है, check yourself, what is the net charge of an atom. किसी भी एटम का नेट चार्ज क्या होता है, and which sub atomic particle is present in nuclei. Nuclei में कौन सा सब एटॉमिक पार्टिकल जो है प्रेजेंट होता है, तो ये हमें बताना है। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ।
तो बच्चों लिख लीजिए, यहाँ पर लिखिएगा पहला क्वेश्चन में जो पहला क्वेश्चन दिया गया है फर्स्ट का जो इतना पार्ट है इसका आंसर लिखिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा, the net charge on an atom is equal to equal to zero. ये किसके बराबर होता है, ये ज़ीरो के बराबर होता है। इसके बाद बोला गया हमसे अगला क्वेश्चन देखो, इसमें ही आगे क्या दिया गया, इसमें बोला गया sub atomic particles present in nuclei. तो इसका आंसर देखिए ऊपर मिल जाएगा आपको, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, 3 sub atomic particles are present in nuclei, इतना लिखकर यहाँ से यहाँ तक लिख दीजिएगा। ये आंसर नंबर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा दोनों को मिलाकर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है, who discovered the electron and write down the characteristics of electron. Electron को किसने डिस्कवर किया और इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स लिखनी है। तो चलिए मैं जो है इसका आंसर आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर लिख लीजिए, electron was discovered by J J Thomson in 1897 when he study the property of cathode rays.
Thomas won Nobel Prize in 906 for 1906 में इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला फॉर एलिमेंट्री पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन।
कैरेक्टरिस्टिक्स में आप लिख लीजिए like proton and neutron which consist smallest and simpler particles, electron are fundamentally particles that not composed a similar particles. They type of fundamental particles are called lepton. इसके बाद देखिए all leptons on electrical charge plus minus one and zero electron are extremely small. चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है, explain the brief of Thomas model atom with the help of stable diagram. तो थॉमस मॉडल को आपको एक्सप्लेन करना है ब्रीफ में। तो आप क्या करोगे, ये पूरा मॉडल जो है यहाँ से लेकर क्या कर देना, आप पूरा यहाँ तक लिख देना, ठीक है, पूरा मॉडल लिखना है यहाँ तक, और ये डायग्राम भी बनाना है। ये आंसर नंबर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। आप लिमिटेशंस लिख, सॉरी आंसर नंबर 1 नहीं, आंसर नंबर ये कौन सा हो जाएगा, 3 हो जाएगा। लिमिटेशंस मत लिखना, वो नहीं पूछा है तो उसको मत लिखो, बाकी ऊपर का इस बॉक्स में सब लिखना पड़ेगा। चलो अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, देखो अगले क्वेश्चन में ही आपसे पूछ लिया गया what is the limitations of Thomas model. तो इसमें अब आप लिमिटेशंस लिख दो, ये जो इतना है इसको आंसर नंबर 4 में लिख दो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, write the main features of the, ठीक है, रदरफोर्ड मॉडल। जो रदरफोर्ड मॉडल है उसके मेन फीचर्स क्या हैं, तो आपको क्या करना है, ये जो ऊपर वाला आपका बॉक्स है, देखो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तब अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। ये वाला देखो जो बॉक्स है, ठीक है, ये इसमें पूरा जितना भी लिखा है ना आपका यहाँ तक, ये सारा आंसर नंबर 5 हो जाएगा। और आगे आपकी worksheet क्या होती है बेटा, यहीं पर होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।